इस वीडियो में हम लोग CBSC बोर्ड का 12th का रिजल 2020 का देखेंगे कैसे चेक करना है वो इंपॉर्टेंट है सबसे पहले मैं सारे स्टुट्स को बेस्ट आफ लग बोलना चाहता हूं जो भी CBSC के स्टुट्स पास हुए है 12th का रिजल डिक्लेयर हो गया है बहुत सारे स्टुट्स ने एक्जामिनेशन नहीं दिया था जिन स्टुट्स का पेंडिंग रह गया था उन सबको कोई बात नहीं जिन उनको जो है एसेस्मेंट के उपर दे दिया कि है माक्स पर जो भी हुआ सो हुआ क्योंकि आप सबको माल अचे हुए नहीं होंगे तो मेक शूर करें कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो सबसे पहले में रिजन इसका सिर्फ यह इतना है सब्सक्राइब करने का क्योंकि सीब्सी बूर्ट से रिलेटेड जो भी सबसे पहले इस चैनल पर आती है तो मेक शूर करें कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो डेफिनेटल आपको इतना वाला होना चाहिए कि सीब्सक्राइब जो है वह 12 बहुत दिन से बाकी था निकलना 13 कैसे चेक करना है वह भी इंपॉर्टेंट है तो मैं आपको बता दूँ कि किसी भी ब्राउजर में Google.com उपन करें और वहां पे आपको लिखना है CBSC Board 12th Result 2020 और उसके आगे आपको लिखना है IAS Paper IAS Paper एक exclusive website है जहां पे CBSC Board से सारे information आती है CBSC Board का जो भी result होता है वह सबसे पह Google.com उपन करना है वहां पे आपको लिखना है CBSC Board 2020 12th Result ओके इसे सर्च करेंगे जैसे आप इसे सर्च करेंगे ने टाब में जाएंगे और आपको सबसे पहले आपको देख सकते हैं CBSC Board Class 12th Result 15 July को आने वाला था पर सबको मालूम है कभी-कभी यह जल्दी निकाल दे तो इस CBSC Board 12th का जो रिजल्ट हो डिकलेर हो चुका है चेक CBSC Board 12th Result ओके तो CBSC Board 12th Result 13th July को रिजल्ट डिकलेर हुआ ऑनलाइन मोड में Central Board of Secondary Education जो है CBSC का जाता है जो 10th और 12th का एक्जामेशन कंड़क करती है पूरे कंट्री में तो इपसे पहले आपको बता दूं यहां पर भी आप देख सकते हैं CBSC Board 12th का रिजल्ट डिकलेर हो चुका है CBSC Board 12th Result has been declared on 13th July 13th July को निकला है उससे पहले आप से रिक्वेस्ट है कि जो आप इसे जरूर भर दें आपका फूलनाव आपका email आडिया पर कॉंटेक नमर आप कौन से राजिस हैं जैसे मैं डेली का रहने वाला हूँ तो मैं डेली पर क्लिक करूंगा आप डेली के कहा है है तो मैं डेली के सदर बजार में रहता हूँ कौन से कोर्स में इंटरसे हैं और यहां पर highest qualification का है, तो मेरी highest qualification 12, है मैंने 12 पर click कर दिया, get free counselling पर click कर दिया, उसके बाद क्या होगा, CBSC से related जो भी updates होंगे, आपको सबसे पहले मालूम चलेगा, तो make sure करें कि आप CBSC और get free counselling पर click करना, उसके बाद क्या होगा, CBSC boards related जो भी updates होंगे, आपको email SMS का दरे मिलते रहेंगे, और अलग-अलग universities, अलग-अलग institutions, अलग-अलग colleges से आपको email आते रहेंगे, और admission के लिए कि आपको offers आते रहेंगे, कि आप चाहे तो उनके पास भी admission ले सकते होंगे, तो काफी important है, तो get free counselling पर click करना है, तो जैसे आप इस पर click कर देंगे, तो यहाँ पर CBC board का 10th का 12th का result हो 13 July को निकला है, application जो इसका exam हो तक 15th February को चालो हुआ था, और end हुआ examination 30th March को, तो यहाँ पर आप सारे details चेक कर सकते हैं, definitely, और यहाँ पर result के analysis है, उसे भी check करना है, कैसे यह सारी चीज़ें है, result कैसे declare हुआ, यह सारी चीज़ें दी गई है, तो इस पर click कर लेंगे, तो यहाँ पर देख सकते हैं, CBC board result has been declared on, 13 July click here to check results हो, तो जैसे आप इस पर click करेंगे, net type में जाएंगे और यहाँ हमें result चेक करना है, काफी simple है, काफी self-explanatory है, पर कई बार students को वालूम नहीं चलता है, server थोड़ाँ सा दी रहे है, इनका फिर reload कर दिया मैंने, डेपेंड करता है, definitely आपके internet की speed के ऊपर की किस तरह से आप चीजों को handle कर रहे हैं, और किस तरह से application form वेगेरा, मतलब माफ कीजिएगा result का server चल रहा है, server जो है कभी-कभी problem हो जाता है, server के अंदर तो आपको परिशान होने की ज़ूरत नहीं है, definitely, जो भी है, वो है, okay, all right, थोड़ा सा problem है, मैं reload कर रहा हूं इस चीज को, all right, guys, थोड़ा सा problem है, जैसा ही सही होगा, मैं बताता हूं, तो काफी simple है, यहाँ पर देखी, जैसे यहाँ पर मैंने एक photo दिया है, काफी simple है, जैसे आप description में link के उसे open करना है, थोड़ा सा servering का slow है, तो आपको problem नहीं होगी, जैसे ही चालू होगा, आपको मालूम चल जाएगा, server का problem है, पर कोई बात नहीं, जैसे आप इस पर link पर click करेंगे, यहाँ पर, नहीं टैब में जाएगे, और यहाँ पर आपको ऐसा दिखेगा, यहाँ पर आपको roll number डालना है, जो भी आपका roll number है, यह definitely इसी link पर हमें click करना था, all right, तो यह open हो रहा है, definitely मैंने आपको पहले ही बताया कि काफी थोड़ा सा slow है, क्योंकि बहुत सारे लाखों बच्चे एक साथ ही देख रहे हैं, इस website को open किये हैं, और इतने सारे बच्चों का handle करना traffic थोड़ा सा possible नहीं होता है, all right, done, आ चुका है, तो मैं कहीं और example दोंगा नहीं आपको, all right, यहां पर क्या करना है, आपको roll number डालना है, जो भी आपके admit card पे है, roll number यहां पर डालना है, आपका जो भी roll number है, c, c, b, 1225432, जो भी आपका roll number, school का, जो number है, admit card पे जो मिला है, आपको school का number, वो डालना है, जो भी में exam के तरफ यह roll number है, center number जो है, आपका admit card पे वो डालना है, admit card पे हर एक चीज नहीं लिखी है, तो center number जैसे मेरा जो है, 854 है, तो वो डालना है, admit card ID डालना है, admit card का ID, जो है, admit card पे लिखा है, आपको है, जो है, डाउनलोड हो जाएगा result, उसका print out निकालने, और काफी simple है, print out निकालने के बाद, आपका marks वेगरा सब कुछ मालम चल जाएगा, तो इस तरह से आपको check करना है, काफी simple है, काफी self-explanatory है, उमीद है, इस वीडियो ने आपके CBSC results related सारी information को clear किया रहेगा ऐसी वीडियो जगर आपको future में भी चाहिए, तो चैनल को subscribe करें, description में लिंक है, उसे ही check करें, कहीं जाने के जोड़ने, thank you so much for watching